नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना advocateajaysharma आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप ही के चैनल lawawareness में। दोस्तों, ये जो टॉपिक आज मैं कवर करने जा रहा हूं, ये टॉपिक ऐसा है जो आज की ज़रूरत और आज की मांग को देखते हुए बनाया गया है, तो इसलिए ध्यान से सुनें, ध्यान से समझें और मेरे साथ अंत तक बने रहें। दोस्तों, यदि आपने किसी व्यक्ति या किसी वित्तीय संस्थान से निजी या व्यापारिक आवश्यकताओं के लिए कोई उधार लिया हो और समय पर आप उसे चुका ना सको तो इससे पुलिस को आपको गिरफ्तार करने का कोई अधिकार नहीं मिल सकता। इसका कारण यह है कि पैसों का लेन देन एक सिविल नेचर का मामला बनता है और पूरी भारतीय दंड संहिता की किसी भी धारा में इसके लिए गिरफ्तारी का कोई प्रावधान नहीं किया गया है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, कभी उधार राशि की वसूली करने के तरीकों पर गौर किया जाए तो ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं मिलेगा जिसमें उधार ना चुकाने पर सज़ा निर्धारित की गई हो। यदि उधार राशि को वसूलने की बात की जाए तो इसके लिए वसूली के लिए वसूली का दावा करना होता है, जो कि सिविल नेचर का मामला होने के कारण उसमें कोई भी सज़ा नहीं होती, बल्कि उधार की वसूली आपकी संपत्ति जो कि चल व अचल हो सकती है से की जाती है। चलिए आपको कुछ उदाहरणों के साथ में इस टॉपिक पर प्रकाश डालता हूँ। माना कि किसी ए नाम के व्यक्ति ने बी नाम के व्यक्ति से अपनी निजी या व्यावसायिक आवश्यकताओं के लिए कोई धन उधार लिया, तो उधार देने वाला व्यक्ति बी उस ए नाम के व्यक्ति से उधार राशि के लिए या तो कोई लिखित मिलेगा जो कि किसी स्टाम्प पेपर पर हो सकती है, प्रोमिसरी नोट हो सकता है या रेवेन्यू टिकट लगा करके किसी पेपर पर हो सकता है, जिसे धन का लेन देन का एग्रीमेंट कहा जाता है। और एग्रीमेंट पर लिखी गई कोई भी लिखत या एग्रीमेंट को सिविल न्यायालय से ही एग्जीक्यूट करवाया जा सकता है। ऐसी स्थिति में न्यायालय उधार धन के बाबत वसूली की डिक्री पारित करेगा और डिक्री की संतुष्टि उधार देने वाले व्यक्ति की संपत्ति से करवाई जा सकेगी, लेकिन इसके लिए उसे सजा या गिरफ्तार नहीं किया जाएगा। इसी तरह यदि उधार लिए गए धन के बदले कोई चेक सिक्योरिटी के रूप में दिया गया है तो भी डायरेक्ट गिरफ्तारी नहीं की जा सकेगी। जिस व्यक्ति ने ऐसा चेक जारी किया है उसके खिलाफ एनआई एक्ट के अंतर्गत मुकदमा दायर किया जाएगा। केस के डिसीजन के बाद में दोषी होने पर उस व्यक्ति को दो साल तक की सज़ा का न्यायालय द्वारा दी जा सकती है, इस तरह का प्रावधान है। इस प्रकार यदि कोई उधार इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जैसे ऑनलाइन ट्रांसफ़र के रूप में की गई है तो भी इस प्रकार के उधार को वसूलने के लिए सिविल केसेस में जाना पड़ेगा। और यदि उधार बैंक अकाउंट के माध्यम से लिया गया है तो भी बैंक की एंट्री के आधार के ऊपर उधार वसूलने को सिविल केसेस की मदद लेनी पड़ेगी। हर स्थिति में उधार सिविल प्रक्रिया से ही वसूल किया जा सकेगा। कोई भी पुलिसकर्मी राठौड़ी की कार्रवाई के माध्यम से उधार लेने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार नहीं कर सकता। रुपयों का लेन देन या उधार लेना देना सिविल प्रकृति के मामलों के अंतर्गत आते हैं और सिविल केसेस में सजा का प्रावधान कुछ अपवादों को छोड़ करके प्रस्तावित नहीं है। माननीय उच्च न्यायालय और माननीय उच्चतम न्यायालय ने भी समय समय पर अलग अलग न्यायिक निर्णय इस विषय पर पारित किए हैं। इस विषय पर कोई भी जानकारी या समस्या का समाधान करवाने के लिए आप हमें हमारे दिए हुए मोबाइल नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी वीडियो? अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। और मैं चलते चलते एक अनाउंसमेंट और कर जाता हूँ, वो ये है कि आपकी किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो तो आप हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और हम लोग उस पर डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। और साथ में ये भी बताएं कि आप लोग किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, विदा लेते हैं, धन्यवाद।